हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है UBORN academy में। जैसे कि हम पहले बता चुके हैं कि हम अपने चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। कक्षा छः के अंतर्गत विज्ञान का वह पहला चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है food where does it come from. इससे पहले हम दो वीडियो देख चुके हैं जिसमें हमने एनसीईआरटी के नोट्स को एक्सप्लेन किया है। आज के वीडियो में हम एनसीईआरटी एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरी वीडियो मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं एनसीईआरटी एक्सरसाइज। एनसीईआरटी के अंतर्गत यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, do you find that all living beings need the same kind of food. क्या आप यह देख पाते हैं कि जो भी सजीव है उनको केवल एक ही तरह के भोजन की आवश्यकता पड़ती है? अगर आपने पिछला वीडियो देखा होगा तो आपको वहाँ पर याद होगा, हमने वहाँ पर एक्सप्लेन किया था कि जो एनिमल्स होते हैं वो थ्री टाइप्स के होते हैं। एक क्या होते हैं, सजीव, यानी जो पेड़ पौधों से मिलने वाले उत्पाद को खाते हैं। दूसरे क्या होते हैं, कॉर्निवोर, जिन्हें क्या बोलते हैं हम, मांसाहारी, यानी जो क्या करते हैं अपने भोजन के लिए किसी दूसरे जीव जंतु पर क्या होते हैं, निर्भर होते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं हम, कॉर्निवोर। तीसरी जो कैटेगरी देखी थी वो क्या थी हमारे पास, सर्वाहारी। याद होगा आपको, सर्वाहारी, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम, ओमनिवोर्स, यानी ऐसे जीव जंतु जो क्या करते हैं, प्लांट प्रोडक्ट यानी जो पेड़ पौधों से मिलने वाले उत्पाद होते हैं, और एनिमल प्रोडक्ट यानी जो जीव जंतुओं से मिलने वाले उत्पाद होते हैं उनको भोजन के रूप में उपयोग करते हैं। तो ये तीन टाइप की कैटेगरी है। चलिए हम शुरू करते हैं। No, all living beings do not need the same kind of food, यानी जो भी सजीव हैं उनको केवल एक ही तरह के भोजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। फर्स्ट कैटेगरी है herbivores. Animals eat only plant product are called herbivores. ऐसे जीव जंतु जो क्या करते हैं, अपना भोजन केवल पेड़ पौधों के उत्पादों का उपयोग करते हैं, तो उन्हें क्या बोलते हैं हम, हर्बीवोर्स। एग्जाम्पल क्या है इसके अंतर्गत, काव, गोट। हमने यहाँ पर क्या लिखे हैं, काव और गोट लिखे हैं। आप इसके अलावा और भी जोड़ सकते हैं, जैसे बफेलोज हो जाएगा, ऑक्स हो जाएगा, डियर हो जाएगा। तो इसमें आप अन्य उदाहरण भी क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। सेकंड जो कैटेगरी है वो है कॉर्निवोर्स, यानी carnivores animal eat only other animals are called carnivores, यानी ऐसे जीव जंतु जो किसी दूसरे जीव जंतु को क्या करते हैं, अपना भोजन के रूप में उपयोग करते हैं, तो उन्हें क्या बोलते हैं हम, कॉर्निवोर्स बोलते हैं। जैसे हमारे पास क्या है, लायन, टाइगर, दो एग्जाम्पल हमने यहाँ पर रखे हुए हैं, एक शेर दूसरा बाघ। उसके अंदर उसके अलावा आप यहाँ पर तेंदुआ, चीता या अन्य एनिमल भी रख सकते हैं जो क्या करते हैं, मांसाहारी होते हैं। थर्ड कैटेगरी है ओमनिवोर्स। ओमनिवोर्स को हिंदी में बोलते हैं सर्वाहारी। Animal eat both plant and animal called omnivores, यानी ऐसे जीव जंतु जो एनिमल यानी दूसरे जंतुओं को और पेड़ पौधों से मिलने वाले जो उत्पाद होते हैं उनको अपना भोजन के रूप में उपयोग करते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, ओमनिवोर्स। जैसे हमने यहाँ पर दो एग्जाम्पल लिखे हैं, कैट और डॉग, यानी बिल्ली और कुत्ता। उसके अलावा आप और भी रख सकते हैं यहाँ पर, जैसे ह्यूमन बींग्स, पिछले लेसन जब चल रहा था तो वहाँ पर भी हमने डिस्कस किया था कि कुछ ह्यूमन बींग्स ऐसे हैं, मतलब कुछ मनुष्य ऐसे होते हैं जो क्या होते हैं, प्लांट प्रोडक्ट यानी जो रोटी सब्जी दाल फल फूल ये इसको भी खाते हैं। उसके अलावा मीट यानी जो नॉन वेज होता है उसका भी उपयोग करते हैं। तो उन्हें क्या बोलते हैं हम? ओमनिवोर्स बोलते हैं, यानी सर्वाहारी। तो यहाँ पर तीन तरह के कैटेगरी किया गया है, एक हर्बीवोर शाकाहारी, कॉर्निवोर मांसाहारी, ओमनिवोर सर्वाहारी। चलिए बढ़ते हैं next question. Question number two दिया है, name five plants that sorry name five plants and their parts that we eat. यानी आपको क्या करने हैं, पांच पौधों की पांच पौधों के नाम लिखने हैं जिनका उपयोग हम भोजन के लिए करते हैं, यानी जिनके पार्ट्स को यानी जिनके भाग को क्या करते हैं हम खाते हैं। आंसर है एप्पल, यानी एप्पल लिया हमने, एप्पल को हिंदी में क्या बोलते हैं, सेब। तो एप्पल का खाने वाला जो भाग होता है, उस मतलब खाने वाला जो भाग है वो क्या है, फ्रूट। यानी एप्पल से क्या मिलता है हमें, फ्रूट मिलता है, फल मिलते हैं। मैंगो, मैंगो से क्या मिलता है हमें, फ्रूट मिलता है। पोटैटो, पोटैटो से क्या मिलता है हमें, स्टेम, यानी पोटैटो को जो खाने वाला भाग होता है जिसे आप आलू बोलते हैं, तो वो क्या है, अपने आप में एक स्टेम है, तना। नेक्स्ट हमारे पास है स्पिनच। स्पिनच को हिंदी में बोलते हैं हम पालक। तो स्पिनच के जो खाने वाला भाग है वो क्या है, लीव्स। यानी आपने देखा होगा पालक जो होता है, पालक की क्या खाते हैं हम, पत्तियों को सब्जी के रूप में उपयोग करते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट जो है व्हीट, गेहूं बोलते हैं इसको। इसका जो खाने वाला भाग है वो क्या है, सीड, बीज। यानी गेहूं होता है, गेहूं से क्या मिलता है हमें, बीज, गेहूं के बीज होते हैं। गेहूं के बीज को क्या करते हैं हम, पिसाते हैं, आटा पिसाते हैं, उससे क्या करते हैं हम, फिर रोटी तैयार करते हैं। तो यहाँ पर हमने पांच प्लांट के पार्ट लिखे हुए हैं जिसका उपयोग हम कर सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ पर राइस भी लिख सकते हैं, यानी राइस पैडी लिख सकते हैं, पैडी धान होता है, तो उसका जो पार्ट्स हम यूज़ करते हैं वो क्या है, सीड, बीज हो सकता है। उसके अलावा आप क्या लिख सकते हैं, मस्टर्ड लिख सकते हैं, सरसों लिख सकते हैं। सरसों का जो खाने वाला भाग है वो क्या है, सीड। सीड से, सरसों की जो सीड होती है उस सीड से क्या निकालते हैं हम, ऑयल को एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो ये क्या हमारे पास प्लांट है जिनके जो पार्ट्स हैं, यानी उनका कौन सा पार्ट्स भोजन के रूप में उपयोग किया जाता है उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया है। आप इसमें और भी अपनी तरफ से जोड़ सकते हैं। चलिए next question, question number three है यहाँ पर, match the items given in column A with that in column B. यानी यहाँ पर दो कॉलम दिए गए हैं, कॉलम ए और कॉलम बी। कॉलम ए में कुछ प्रोडक्ट दिए गए हैं या फिर कुछ एनिमल्स के नेम दिए गए हैं, उनको कॉलम बी में उनसे मिलते जुलते जो शब्द हैं उसको आपको क्या करना है, भरना है। तो फर्स्ट यहाँ पर कॉलम ए के अंदर दिया गया है मिल्क, कर्ड, घी, पनीर। मिल्क, कर्ड, घी, पनीर। तो आपको इसको कॉलम बी से मैच करना है। तो इसका जो सही आंसर होगा आर एनिमल प्रोडक्ट. यानी हमारे पास क्या होगा, जो फर्स्ट है, फर्स्ट का आंसर क्या होगा, एनिमल प्रोडक्ट। यानी जो इसके अंदर लास्ट दिया गया है ये क्या है, इसका आंसर है फर्स्ट, यानी इसको हम इससे मैच कर सकते हैं। सेकंड है स्पिनच, क्यूलीफ्लावर एंड कैरेट, पालक, फूलगोभी और गाजर। तो ये क्या है अपने आप में आर वेजिटेबल्स, ठीक है, इसका क्या होगा? सेकंड, यानी ये इसका आंसर होगा दूसरे नंबर का ये वाला, तो इसको हम इसको यहाँ मैच कर सकते हैं। यानी जो स्पिनच है, क्यूलीफ्लावर है और कैरेट है, ये अपने आप में क्या है? सब्जियां हैं, आर वेजिटेबल्स। नेक्स्ट थर्ड जो दिया गया है लायंस एंड टाइगर्स, यानी जो शेर और बाघ है वो को हम उसको हम कॉलम बी से मैच करते हैं। तो lions and tigers eat other animals, यह क्या करते हैं, क्या ये क्या करते हैं, जो अन्य जीव जंतु होते हैं उनको क्या करते हैं, अपने भोजन के रूप में उपयोग करते हैं। तो जो तीसरा है, तीसरे वाले को हम फर्स्ट से मैच कर सकते हैं। अगला जो दिया गया हमारे पास हर्बीवोर्स, इससे पहले भी आपको याद होगा कि जो हर्बीवोर्स था, हर्बीवोर क्या होते हैं, ऐसे एनिमल होते हैं जो क्या करते हैं, अपने भोजन के लिए पेड़ पौधों से मिलने वाले उत्पाद को क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये फोर्थ, दूसरा वाला बचा हुआ है, तो ये क्या है, इसका आंसर है, तो इसको हम इससे मैच कर सकते हैं। ठीक है, एक बार हम दोबारा देख लेते हैं। फर्स्ट यानी मिल्क, कर्ड एंड पनीर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका इसको हम इससे मैच कर सकते हैं। दूसरा क्या है, स्पिनच, क्यूलीफ्लावर एंड कैरेट, ये अपने आप में क्या है, वेजिटेबल्स हैं, इसको हमने यहाँ मैच कर दिया। तीसरा क्या है, लायंस एंड टाइगर्स, ये क्या है, ईट अदर एनिमल्स, तो ये क्या करता है, अन्य जीव जंतु क्या करता है, अपने भोजन के रूप में उपयोग करते हैं। फोर्थ क्या हमारे पास, हर्बीवोर्स, हर्बीवोर वो एनिमल होते हैं जो पेड़ पौधों से मिलने वाले उत्पाद को क्या करते हैं, अपना भोजन के रूप में उपयोग करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ये। तो इस ढंग से हम क्या करते हैं, इसको मैच कर सकते हैं। Next question number four, fill up the blanks with the words given, यानी आपको क्या यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, उनसे क्या करना है, आपको नीचे जो फिल इन द ब्लैंक्स दिए गए हैं उसको फिल करना है। फर्स्ट हमारे पास tiger is a dash dash होगा because it eats only meat. तो टाइगर क्या अपने आप में किसको लेता है, टाइगर आपको एनसीईआरटी के अगर नोट से पढ़े होंगे तो उसमें याद होगा। तो टाइगर क्या है अपने आप में कॉर्निवोर है, यानी टाइगर क्या करता है, दूसरे जो जंतु होते हैं उन पर क्या करता है, अपने भोजन के लिए निर्भर रहता है। तो tiger is a carnivore, carnivore को क्या बोलते हैं हम, मांसाहारी। नेक्स्ट दिया गया यहाँ पर deer eats only plants product and so is called herbivores, यानी जो हिरन होता है, हिरन क्या करते हैं, पेड़ पौधों से मिलने वाले उत्पाद को अपने भोजन के रूप में उपयोग करते हैं, तो इसलिए इसे क्या बोलते हैं हम, हर्बीवोर्स बोलते हैं, यानी शाकाहारी। Parrots eat only plant product, यानी जो पैरेट मतलब तोता, तो तोता क्या है अपने आप में क्या है, हर्बीवोर का पार्ट है, तो ये क्या करते हैं, केवल प्लांट प्रोडक्ट को अपने भोजन के रूप में क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। नेक्स्ट डी दिया गया यहाँ पर, the milk that we drink which comes from cows, buffaloes and goats is an animal product, यानी जो हम दूध पीते हैं वो दूध हमें कहाँ से मिलता है, जो काव है, गाय है या बफेलोज है, तो इनसे क्या मिलता है हमें, ऑब्टेन्ड होता है। तो ये क्या है अपने आप में एक एनिमल प्रोडक्ट है, यानी क्या है, जंतु से मिलने वाले उत्पाद है।
ई है हमारे पास we get sugar from sugar cane, यानी जो हमें गन्ना, शुगर, शुगर किसे बोलते हैं हम, शुगर चीनी को, तो जो शुगर मिलता है हमें वो किससे मिलता है, शुगर केन, यानी किससे मिलता है, गन्ने से मिलता है। तो यहाँ पर एनसीईआरटी के अंदर क्या थे, चार क्वेश्चन दिए गए हैं जिसको हमने एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इसका फ़ायदा आपको और आपके जो दोस्त हैं उनको भी मिलते रहे। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास होगा वो चैप्टर नंबर 2 होगा, जिसका नेम है components of food. Thank you guys, अगर आपको अच्छा लगे तो इसको शेयर कीजिए।